हेलो गाइस, ये पर्टिकुलर जो वीडियो है ये मैं 2021 का जो prelims का जो question paper है उसको डिस्कस करूंगा। जो मेरा पर्टिकुलर फोकस रहेगा कि SMART GUESSWORK से कैसे कुछ सवाल सॉल्व किए जा सकते थे, कौन से सवाल इजी थे या डिफ़िकल्ट थे और कौन से डिफ़िकल्ट सवाल को उतने डिफ़िकल्ट, uh, नहीं थे, सॉल्व किए जा सकते थे। तो मेन फोकस, uh, मैं इस डिस्कशन में इन चीज़ों पे दूंगा कि जो मीडियम टू डिफ़िकल्ट लेवल के सवाल थे वो विथ हाफ नॉलेज या विथ स्लाइट नॉलेज आप कैसे GUESSWORK के साथ सॉल्व कर सकते थे। तो डिस्कशन स्टार्ट करने से पहले मैंने बोला था कि, अ, ट्यूसडे तक, अ, ये वीडियो मैं डाल दूंगा, तो ये वीडियो ट्यूसडे को आ जाएगी या प्रोसेसिंग में अगर लेट हो गया तो वेंसडे के मॉर्निंग में आप, अ, को श्योर शॉट ये वीडियो मिल जाएगी। और उसके बाद मैं, अ, जो मेंस का जो question paper है 2013 से लेके 2020 तक वो मैं डिस्कस करूँगा। और उसके लिए मैं क्या करूँगा कि जो डिस्कशन का वीडियो होगा वो, अ, डेफिनेटली यूट्यूब पे डालूंगा और लगभग एक हफ्ते में 3 से 4 वीडियो डालूंगा। और, अ, जो मैं डिस्कस करूँगा उसमें, अ, जो पर जैसे फॉर एग्जांपल अगर pollution and environmental degradation topic मैंने उठाया है तो उस टॉपिक से रिलेटेड जितने भी प्रीवियस ईयर question paper हैं में जो सवाल हैं तो उसको मैं एक साथ डिस्कस करूँगा। और, अ, कुछ बेसिक फैक्ट्स है, कुछ बेसिक, अ, जो नोट्स है उसको मैं पहले डिस्कस कर लूँगा वीडियो में, और उसके बाद उसी वीडियो में मैं अपना हैंड रिटन आंसर का एक, अ, फ़ोटोकॉपी मैं आपको यहाँ पे यूट्यूब पे ही डिस्कस करूँगा। और अगर आप मेरा हैंड रिटन आंसर, अ, मेंस के 2013 से 2020 तक अगर चाहते होंगे तो आप मेरा Telegram चैनल, अ, ज्वाइन कीजिएगा। तो जो भी वीडियो मैं पोस्ट करूँगा यूट्यूब पे तो उसका जो करस्पॉन्डिंग जो आंसर होगा हैंड रिटन वो मैं Telegram चैनल पे पोस्ट कर दूंगा और अपने Instagram पे स्टोरी में डाल दूंगा कि जो अपकमिंग वीडियो है वो किस पर्टिकुलर टॉपिक से रिलेटेड होगी। तो वीडियो होगी यूट्यूब पे, उसका मेरा हैंड रिटन आंसर होगा Telegram पे, और जो आने वाला वीडियो होगा वो आपको Instagram के थ्रू पता चल जाएगा। और, अ, सारा ही सवाल मैं डिस्कस करूंगा 2013 से 2020, मतलब, अ, 8 साल हो गया, 4 पेपर हो गए, 32 पेपर, लगभग लगभग 600 सवाल के आसपास है। तो एक वीडियो में 2 से 3 सवाल होगा, लगभग लगभग 100 से 150 वीडियो अभी तक मैं सोचा हूँ, देखता हूँ इस, अ, पर्टिकुलर, अ, series का कैसा रिस्पॉन्स आता है, या फिर, अ, आप लोग जैसे डिमांड करेंगे कि कौन सा टॉपिक पहले डिस्कस करूँ, कौन सा टॉपिक बाद में डिस्कस करूँ, अ, तो उसके मुताबिक भी मैं, अ, रीअरेंज कर लूँगा। तो जो सबसे पहला वीडियो आएगा वो थर्सडे को आएगा, और वो जो टॉपिक होगा that would be GS paper 3 में Environment सेक्शन में एक टॉपिक एक्सप्लिसिटली लिखा हुआ है, पॉल्यूशन एंड एनवायरमेंटल डिग्रेडेशन, तो वो टॉपिक को मैंने उठाया है। तो जो भी 2-3 सवाल प्रीवियस ईयर में आए हुए हैं इस पर्टिकुलर टॉपिक से, तो उसको मैं डिस्कस करूंगा। तो मेरा वीडियो का जो लाइन होगा कि जो बेसिक फैक्ट्स है उसको स्टेट कर दूं, इन सवाल को डिस्कस कर दूं, उसके बाद हैंड रिटन आंसर मैं Telegram चैनल पे डाल दूंगा। तो अब डायरेक्टली स्टार्ट करते हैं इस पर्टिकुलर, अ, ईयर के question paper के डिस्कशन के साथ। तो अगर 2020 और 21 का पेपर अगर देखेंगे तो ये 2021 का पेपर हालांकि मैंने दिया नहीं था, लेकिन दो घंटे लेके मैंने खुद ही इसको सॉल्व किया था। तो मेरा लगभग लगभग स्कोर इस पर 123 या 125 के आसपास आ रहा था। अब वो कीज़ के साथ वो वेरी कर रहा था। जो शंकर के साथ मैंने मिलाया था, Shankar IAS के साथ, तो वो 125 के आसपास था। तो डेफिनेटली जो मैं डिस्कस करूंगा, जो SMART GUESSWORK, आपको लगेगा कि कुछ कुछ सवाल बोलने में आसान है कि एक बार आपको आंसर पता है तो डेफिनेटली GUESSWORK करना काफ़ी आसान हो जाता है। लेकिन हाँ, जो अगर मैं मैक्सिमम सवाल के बारे में बताऊंगा तो इसमें आप जितने सवाल के बारे में मैं बता रहा हूँ उसमें से कुछ कम भी अगर आप में GUESSWORK अप्लाई कर पा रहे हैं तो भी एनी डे आप 110 प्लस आप आसानी से स्कोर कर सकते हैं। तो ये पर्टिकुलर वीडियो उनके लिए यूज़फुल होगा जो फॉरेस्ट सर्विसेज को टारगेट करना चाहते हैं, या फिर जो सिविल सर्विसेज में जिनका prelims में जो स्कोर है वो कट ऑफ के आसपास है या फिर रहता है, तो आप अपना SMART GUESSWORK के थ्रू बूस्ट करना चाहते हैं परफॉर्मेंस। तो प्रीवियस ईयर में चेंज ये था, टफनेस लेवल में लगभग सेम टफनेस लेवल का था, कुछ कुछ सेक्शंस में चेंज थे। जैसे फॉर एग्जांपल अगर Environment सेक्शन की मैं बात करूँ तो प्रोटेक्टेड एरियाज़ या स्पीसीज़, इंपॉर्टेंट स्पीसीज़ पे कोई भी सवाल नहीं था, या एक आध सवाल होगा। प्रोटेक्टेड एरियाज़ पे तो एक भी सवाल नहीं था। कुछ कुछ नए सेक्शन आ गए थे, जैसे स्पोर्ट्स, स्पोर्ट्स पे ओलंपिक्स और क्रिकेट से रिलेटेड दो सवाल थे, दो या तीन सवाल थे इनफैक्ट, और इवन अवार्ड्स एंड ऑनर्स से रिलेटेड भी एक दो सवाल थे। तो ये सब नया सेक्शन इंट्रोड्यूस किया गया है। और सेक्शन वाइज अगर मैं बात करूँ तो हिस्ट्री कुछ ज़्यादा ही फैक्चुअल हो रही थी, इवन एंशिएंट मेडाइवल को आप नेगलेक्ट नहीं कर सकते हैं। और ज्योग्राफी लगभग लगभग सेम लाइन पे थी, जैसे पिछले बार एग्रीकल्चर पे ज़्यादा फोकस था, इस बार नहीं था। और कॉन्स्टिट्यूशन इजी था और थोड़ा कंसेप्चुअल भी था। इकोनॉमिक्स भी इजी भी था, कुछ कंसेप्चुअल थे और एक दो फैक्चुअल सवाल भी थे। उसके अलावा करंट अफेयर्स के उतने सवाल नहीं थे, फाइव टू टेन क्वेश्चन मैं बोल सकता हूँ। और हालांकि जो कट ऑफ एक्सपेक्ट किया जा रहा था वो 90 के आसपास ही है, 90 टू 95 के बीच में जनरल का। तो लगभग लगभग सेम टफनेस लेवल का है। तो ये आपको पता चल गया कितना इजी है, कितना टफ है, कट ऑफ का क्या हाल चाल है, या फिर वेरियस सेक्शंस कैसे हैं, क्या चेंज है। तो मेन जो कंसर्न होगा कि 2022 का जो prelims देंगे वो इससे क्या सीख सकते हैं। तो मैं सेक्शन वाइज मैं बात कर ही लेता हूँ। तो पहला है कि हिस्ट्री में आप एंशिएंट और मेडाइवल को नेग्लेक्ट नहीं कर सकते हैं। उसके अलावा फैक्चुअल सवाल पूछे गए तो कोई दिक्कत नहीं, आप एनी डे अगर मॉडर्न भी पढ़ रहे हैं तो फैक्चुअल तो पढ़ेंगे। और ज्योग्राफी में मैप वर्क पे आपको ध्यान देना है। कॉन्स्टिट्यूशन में आपको जो फिलोसॉफिकल या फिर जो कंसेप्चुअल सवाल होते हैं उन पे भी फोकस करना है, वो मैं बता दूंगा जब डिस्कशन कर रहा हूँ। और फिर उसके अलावा कुछ कुछ जो नए सेक्शन है, तो अब जैसे अवार्ड्स एंड ऑनर्स या फिर स्पोर्ट्स सेक्शन से कुछ सवाल हैं तो आप एकदम टोटली उनको भी नेग्लेक्ट नहीं कीजिएगा कि मे बी नेक्स्ट ईयर में भी वो फॉलो ऑन पैटर्न हो सकता है।
और लेकिन कुछ एड्रप्ट्स आपको चेंज नहीं करना है तैयारी में। वो जो मेजर जो स्ट्रैटेजी रहेगी वो यही रहेगी कि आपको सारा पहले बेसिक जो किताबें हैं वो कंप्लीट करना है, फिर आपको बार बार रिवाइज़ करना है। जब आपको कोई भी एक पर्टिकुलर टेस्ट series के सवाल को अटेम्प्ट करना है, जितना प्रैक्टिस करेंगे, जितना टेस्ट पर प्रैक्टिस करेंगे उतना बेनिफिशियल होगा। SMART GUESSWORK आपको डेवलप करना है, that too particularly by solving previous year question papers. और आप सवाल जब अटेम्प्ट कर रहे हैं, आप जितना से ज़्यादा अटेम्प्ट करेंगे that will be beneficial for you. तो इसके बाद अब डिस्कशन डायरेक्टली स्टार्ट करते हैं। तो जो इजी सवाल होंगे या फिर जो कंसेप्चुअल होंगे, जो आपको पता होगा अगर आप बेसिक लेवल की preparation कर ली हैं, तो वो मैं इस सवाल का डायरेक्टली आंसर बोल के आगे बढ़ जाऊंगा। जहाँ पे कुछ SMART GUESSWORK इन्वॉल्व होगा तो वहाँ मैं बता दूंगा। जिस जिस सवाल में जो टफ भी होंगे, जहाँ SMART GUESSWORK के साथ कुछ नहीं किया जा सकता है, कुछ ऐसे सवाल होते ही हैं ऑब्वियसली, तो वहाँ मैं सीधे आपको बता दूंगा कि मेरे मुताबिक तो ज़्यादा कुछ नहीं किया जा सकता था, तो आप उसके मुताबिक देख सकते हैं। तो उसको मैं फर्दर स्किप करके आगे बढ़ जाऊंगा। तो पहला, सबसे पहले स्टार्ट करते हैं। ये सेट ए है तो उसके मुताबिक आप देख सकते हैं। और जहाँ पे भी अगर लग रहा होगा कि मैं फास्ट हूँ तो आप पॉज करके आप देख सकते हैं, सवाल पढ़ सकते हैं। मैं डायरेक्टली सवाल आप पढ़ लीजिए, उसके बाद आप किस तरह से सोचना चाहिए उसके बारे में मैं डिस्कस करूँगा। पहला सवाल है, the governor of RBI is appointed by the central government. Second is certain provisions in the constitution of India give central government the right to issue directions to the RBI in public interest. Third is the governor of RBI draws his power from the RBI Act. अब मैं नेक्स्ट जो सवाल होगा वो डायरेक्टली मैं रीड नहीं करूँगा, डायरेक्टली मैं uh, क्या अप्लाई किया जा सकता है गेस वर्क डायरेक्टली मैं बताऊंगा। तो इवन आपको अगर कंफ्यूजन होगा तो उस टाइम पे आप सवाल रुक के वीडियो को पॉज करके पढ़ के और उसके बाद फिर जो मैं बोल रहा हूँ उस पर ध्यान दीजिएगा, उसको सुनिएगा। तो इसमें जो सेकंड स्टेटमेंट है कि द कॉन्स्टिट्यूशन ये पावर देता है, तो कॉन्स्टिट्यूशन में कोई ऐसी बात नहीं लिखी गई है जहाँ पे आरबीआई को पावर दिया जाता है। केवल रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया एक टर्म आता है जब जो यूनियन लिस्ट है उसमें एक एंट्री है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, उसके अलावा पूरे कॉन्स्टिट्यूशन में कहीं जिक्र नहीं है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का। तो सेकंड स्टेटमेंट गलत है। जैसे वो गलत होता है तो ऑब्वियसली आपका आंसर निकल जाएगा। अब ये जो सेकंड क्वेश्चन है with reference to the casual workers, consider the following statements. First is all casual workers are entitled for employees provident fund coverage, EPFO scheme के तहत covered होते हैं। Second is all casual workers are entitled for regular working hours and overtime payment. Third is the government can by notification specify that an establishment or industry shall pass, uh, shall pay wages only through its bank account. अब जो फर्स्ट और सेकंड स्टेटमेंट आप देखेंगे कि अच्छा ईपीएफओ के तहत कवर कर दो या फिर रेगुलर वर्किंग आवर्स होने चाहिए, अगर ओवर टाइम करेंगे तो पेमेंट होना चाहिए, तो ये एक ह्यूमन राइट के एंगल से सोचेंगे तो ये होना ही चाहिए। तो इंडिया में ऑलरेडी लेबर कोड आ चुका है, तो उसमें ये सारी बातें कैजुअल वर्कर्स से रिलेटेड होनी ही चाहिए, और इनफैक्ट होगी भी अगर लॉजिकली देखें, अगर आपको नहीं भी पता है तो। और थर्ड में क्या है कि द गवर्नमेंट कैन स्पेसिफाई, ऐसा नहीं है कि ये बोल रहा है कि गवर्नमेंट स्पेसिफाई कर चुकी है, बोल रहा है कर सकती है। तो ऐसी कोई बेबुनियाद चीज़ नहीं लिखी गई है जो गवर्नमेंट ऑब्वियसली कर सकती है, ये गवर्नमेंट कर सकती है। ऐसा नहीं है कि कुछ ये इलॉजिकल स्टेटमेंट लिखा गया है, तो सही होने का चांस ज़्यादा है क्योंकि इलॉजिकल नहीं है और गवर्नमेंट कर सकती है। ऐसा नहीं लिखा है कि गवर्नमेंट ने कर दिया है, गवर्नमेंट कर सकती है, तो डेफिनेटली कर सकती है। ऐसा कुछ इलॉजिकल स्टेटमेंट भी नहीं है कि आप अपने ही बैंक अकाउंट के थ्रू ही पेमेंट करना है तो। तो इसमें सारा सही, इसका डी आंसर हो जाएगा। थोड़ा लॉजिकली देखेंगे तो ये निकाला जा सकता था। अब आते हैं थर्ड पे, इकोनॉमिक रिसेशन में कौन सा स्टेप लेंगे, तो definitely increase in expenditure on public project. जितना ज़्यादा लिक्विडिटी होगी मार्केट में उतना ज़्यादा डिमांड होगा, उतना ईजिली इकोनॉमी रिसेशन से बाहर निकलेगी। सिंपल सवाल है, कंसेप्चुअल सवाल है। अब यहाँ पे क्या है कि चौथा सवाल देखेंगे कि market demand of a good might increase if price of its complement increases, तो उसका डिमांड डिक्रीज होगा, इंक्रीज तो नहीं होगा, तो टू नहीं हो सकता, टू नहीं होगा तो वन थ्री फोर या वन फोर। अब थ्री में क्या है कि the good is an inferior good and income is increasing, income increase हो रहा है तो आप सुपीरियर गुड खरीदोगे, तो इन्फीरियर गुड के तो डिमांड कम ही होगी, तो यहाँ बढ़ेगी नहीं, तो थ्री भी नहीं होगा, तो वहीं से आपका आंसर आ जाएगा वन एंड फोर। अब ये कंसेप्चुअल सवाल है, ईजी है, तो इसमें ज़्यादा कुछ ऐसा स्मार्ट GUESSWORK से सॉल्व करने वाली बात नहीं है। अब सब्सटीट्यूट का अगर प्राइस इंक्रीज होगा तो आप सब्सटीट्यूट नहीं खरीदोगे, वही गुड खरीदोगे, उस गुड का सब्सटीट्यूट नहीं खरीदोगे। जब वो वही गुड खरीदोगे तो उसकी डिमांड तो बढ़ेगी, तो वन होगा ही, और इसका प्राइस फॉल होगा तो डेफिनेटली डिमांड बढ़ेगी, तो ए वन एंड फोर होगा। अब आ जाते हैं फिफ्थ क्वेश्चन पे। अब अर्बन कोऑपरेटिव बैंक से रिलेटेड है। अब यहाँ पे अब ध्यान से देखिएगा, they can issue equity shares and preference shares, ठीक है, जेनरिक स्टेटमेंट है, सही हो सकता है। They are supervised and regulated by local board set up by the state governments. अब ये बैंक है, तो अब बैंक लोकल बोर्ड्स के द्वारा रेगुलेट हो तो ये थोड़ा सा इलॉजिकल सी बात लगती है। और थर्ड है, they were brought under the purview of the banking regulation act 1949 through an amendment in 1966। हो सकता है, ठीक है, कुछ ईयर में लोचा हो सकता है, लेकिन सही भी हो सकता है ये स्टेटमेंट। तो सेकंड तो सही है, थर्ड में कुछ चांस है कि गड़बड़ी का। और फर्स्ट में अगर आप देखेंगे कि लोकल बोर्ड्स के द्वारा तो नहीं रेगुलेट किया जाएगा, तो वन तो सबसे ज़्यादा आपको गलत लग रहा है। जब भी किसी भी पर्टिकुलर अगर स्टेटमेंट वाला सवाल इसमें दो से ज़्यादा स्टेटमेंट है, मतलब मिनिमम तीन या तीन से ज़्यादा स्टेटमेंट है, तो आप देखिए कि कौन सबसे ज़्यादा सही है, कौन सबसे ज़्यादा गलत है। जिसमें आपको दिखेगा कि जो सेकंड स्टेटमेंट है वो सबसे ज़्यादा सही है और फर्स्ट स्टेटमेंट आपको सबसे ज़्यादा गलत लग रहा होगा।
तो फर्स्ट गलत लग रहा है तो वहीं से आपको आंसर आ जाएगा in fact B two and three. अब इसमें अगर फैक्चुअली अगर मैं बताऊं तो पहले डुअल रेगुलेशन होता था, एक हर स्टेट में एक रजिस्ट्रार होता था और दूसरा आरबीआई, ये दोनों मिलकर रेगुलेट करते थे, डुअल रेगुलेशन होता था। लेकिन अब हाल में अमेंडमेंट किया गया, अब आरबीआई ही रेगुलेट करेगा अर्बन कोऑपरेटिव बैंक्स को। एक Punjab and Maharashtra urban cooperative bank का जो फाइनेंशियल क्राइसिस हुआ था उसके बाद ये अमेंडमेंट लाया गया था। अब सिक्स्थ क्वेश्चन की बात करें कि bond yield influenced by which of the following. तो एक बेसिक कंसेप्ट आपको इकोनॉमिक्स में पता होगा कि जो बॉन्ड यील्ड होती है that is directly proportional to rate of interest. जैसे जैसे बैंक या फिर जो इकोनॉमी में रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ता है वैसे वैसे ही बॉन्ड यील्ड बढ़ता है या कि बॉन्ड प्राइस कम होता है। तो ये बेसिक कंसेप्ट है। अब बॉन्ड यील्ड किस पे किस पे डिपेंड करेगा, तो सारे फैक्टर पे डिपेंड करेगा, जैसे inflation and short term interest rate, rate पे तो डिपेंड करेगा, रेट बढ़ेगा तो बॉन्ड यील्ड बढ़ेगा। एक्शन ऑफ आरबीआई और action of the United States Federal Reserve दोनों पे वेरी करेगा कि जैसे अब एक्शन ऑफ द आरबीआई यही रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ा दे तो डेफिनेटली बॉन्ड यील्ड तो चेंज होगा ही। और उसके अलावा अगर जैसे actions of the United States Federal Reserve वो अपना रेट्स चेंज करे तो उसके मुताबिक जो इन्वेस्टर्स हैं वो डिसाइड करेंगे कि यूएस में इन्वेस्ट करना है कि इंडिया में इन्वेस्ट करना है, उसके मुताबिक भी इंडियन गवर्नमेंट का बॉन्ड यील्ड तो वेरी करेगा ही। तो इसमें ऑल ऑफ the above answer होंगे। तो एक लॉजिकली आप देखोगे तो इसका आंसर निकाला जा सकता था। Consider the following statements, which of the following are included in FDI. तो एफडीआई एक तरह का इन्वेस्टमेंट है, तो वो डेट के फॉर्म में भी हो सकता है या फिर इक्विटी के फॉर्म में भी हो सकता है। तो बॉन्ड्स भी हो सकता है, इक्विटी भी हो सकता है। तो वन तो हो सकता है बॉन्ड्स, आपको पता होगा जीडीआर तो एक तरह का एफडीआई होता है, तो वन और थ्री होना ही होना है, ठीक है। तो यहीं से आपका आंसर आ जाएगा। और एनआरआई डिपॉजिट तो डेफिनेटली आपका एफडीआई नहीं होगा, तो फोर तो होना ही नहीं है, तो बचा वन टू थ्री या थ्री। अब दोनों में ज़्यादा बेटर आपको ए वन टू थ्री लगेगा। लेकिन हाँ, यहाँ पे कुछ कंफ्यूजन होता कि F I I with certain conditions, तो वन हो सकता है, थ्री हो सकता है, तो बेस्ट पॉसिबल जो आंसर है वो वन टू थ्री है, A. The effect of devaluation of a currency is that it necessarily, कि ये जरूर करेगा, ठीक है। अगर आप करेंसी को डिवैल्यू करते हैं तो आपको एक्सपोर्ट्स में फ़ायदा होता है, that is a known fact. क्यों? क्योंकि आपकी जो गुड्स की जो डिमांड होती है वो एक्सटर्नल मार्केट में बढ़िया हो जाती है। क्यों? क्योंकि करेंसी डिवैल्यू हो चुका है, इंडियन रुपी डिवैल्यू हो चुका है, तो उसकी वजह से जो आप जो गुड्स एक्सपोर्ट कर रहे हो उसकी कीमत इंटरनेशनल मार्केट में कम हो जाएगी। तो improves the competitiveness of the domestic exports in the foreign market, ये तो होगा ही। फॉरेन वैल्यू की, डोमेस्टिक करेंसी की जो फॉरेन वैल्यू है वो इंक्रीज होगी, गलत है, डिक्रीज होगी ऑब्वियसली, क्योंकि डिवैल्यू कर रहे हो तो सीधी बात है डिक्रीज होगी, तो सिंपल इंग्लिश है। तो टू तो नहीं हो सकता, जब टू नहीं हो सकता तो बी गया, डी गया, और वन ऑन थ्री ओनली होना है तो वन ओनली, वन तो सही है तो वन ओनली ए आंसर हो जाएगा। ट्रेड बैलेंस को इंप्रूव करेगा कोई जरूरी तो नहीं है, तो आंसर हो जाएगा ए वन ओनली। तो ये कंसेप्चुअल सवाल ही है। उसके अलावा अगर देखेंगे Effects of creation of black money, तो मेन रीज़न क्या होगा, तो ये टैक्स इवेजन से ही रिलेटेड है। तो अब जैसे ही ऑप्शंस यहाँ पे एलिमिनेट करेंगे तो वहीं से आंसर आ जाएगा। सब आपको थोड़ा-थोड़ा सही लग रहा होगा, लेकिन आप जैसे जैसे देखेंगे कि गवर्नमेंट का मेन फोकस क्या होगा कि एक एक ऑप्शन को एलिमिनेट करेंगे तो आपको जो बेस्ट सूटेबल ऑप्शन आपको डी ही लगेगा कि अब रियल एस्टेट या गोल्ड या फिर रीजनलिज्म या पॉलिटिकल पार्टी के एंगल से तो गवर्नमेंट नहीं सोचेगी, मेन तो इकोनॉमिक मुद्दा ही होगा। Which is the most inflationary. अब ये इकोनॉमिक्स में आप कोई भी बुक पढ़े होंगे तो आपको पता होगा कि जो डेफिसिट फाइनेंसिंग होती है, creation of new money to finance budget deficit, वो सबसे ज़्यादा इन्फ्लेशनरी होता है। तो इसलिए न्यू करेंसी प्रिंट करने की जो कोशिश होती है वो एंड में की जाती है, उससे पहले हम लोग बोरोइंग ही कर लेते हैं मार्केट से। The money multiplier in an economy increases with which of the following. अब मनी मल्टीप्लायर से रिलेटेड एक बार सवाल लास्ट टू लास्ट ईयर भी आया था, तो अब लास्ट टू लास्ट ईयर या फिर जब लास्ट ईयर के जो प्रीवियस ईयर question paper है उसके आप इन डेप्थ स्टडी किए हैं तो ये सवाल आसानी से आप कर सकते थे। मनी मल्टीप्लायर क्या होता है? Money multiplier is the central bank money, sorry the ratio of commercial bank money is to the central bank money. अगर आप सेंट्रल, अ, मतलब रिजर्व रेशियो के टर्म से बोलेंगे तो one by C R R minus one, inverse of cash reserve ratio minus one, that is money multiplier. तो जितना मनी आपके सेंट्रल बैंक, अ, सॉरी, जितना मनी आपके कॉमर्शियल बैंक के पास होगा उतना ज़्यादा आपका मनी मल्टीप्लायर होगा। मतलब कि जो नॉर्मल बैंक्स के पास जो पैसा है डिवाइडेड बाय जो आरबीआई के पास जो पैसा है, दैट इज मनी मल्टीप्लायर। तो बैंक्स के पास जितना ज़्यादा पैसा होगा उतना ज़्यादा मनी मल्टीप्लायर होगा इकोनॉमी में। अब बैंक्स के पास ज़्यादा पैसा तभी होगा जब लोग पैसा बैंक में जमा करेंगे, तो उसके लिए जो बेस्ट ऑप्शन होगा increase in the banking habit of the people. यहाँ से टेक अवे ये है कि जो प्रीवियस ईयर question paper है उसको अच्छे से, इनफैक्ट किस एरिया से पूछा गया है उस एरिया को, उस टॉपिक को, उस कीवर्ड को, वहाँ पे कौन सा SMART GUESSWORK से उस सवाल को सॉल्व किया जा सकता है, वो पूरी एनालिसिस करेंगे तो आपका कुछ ना कुछ तो फायदा होना ही होना है। ये सवाल आपका वहीं से बन जाता। With reference to the Indian economy, demand pull inflation can be caused या increased by which of the following. अब देखिए rising interest rate, interest rate बढ़ेगा तो लोग बैंक में पैसा जमा करेंगे, जिसकी वजह से क्या होगा कि डिमांड कम हो जाएगा, तो डिमांड पुल इन्फ्लेशन तो हो नहीं पाएगा फाइव की वजह से, तो फाइव गया तो वहीं से आपका आंसर आ जाएगा ए, ट्वेल्थ का आंसर आ जाएगा ए। अब थर्टींथ क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। अब जो थर्टींथ क्वेश्चन है तो इसका आंसर तो बी है, वन एंड टू। अब ये काफ़ी फैक्चुअल है, पता है तो पता है, नहीं पता है तो नहीं पता है। इनफैक्ट मेरा भी ये गलत हुआ तब, तो इसमें अब कुछ SMART GUESSWORK का कुछ लेना देना नहीं है। अब फोर्टीन्थ क्वेश्चन पे आ जाते हैं। With reference to water credit consider the following statements.
अब जब आप फर्स्ट और थर्ड स्टेटमेंट पढ़ेंगे, अब मैंने प्रीवियस ईयर question paper 2016 से 2020 तक मैंने अच्छे से डिस्कस करे हैं, तो वहाँ पे मैंने आपको बताया था कि कुछ कुछ स्टेटमेंट्स जो होते हैं वो जेनरिक होते हैं, कुछ कुछ में कुछ स्वैपिंग होती है। जैसे फर्स्ट और थर्ड आप पढ़ेंगे तो आपको लगेगा कि जेनरिक स्टेटमेंट है, हाँ होता होगा। आप सेकंड देखेंगे ना तो ये वर्ल्ड डब्ल्यू एच ओ या वर्ल्ड बैंक की जगह कुछ दूसरा ऑर्गेनाइजेशन, कोई और ऑर्गेनाइजेशन करता होगा ये, लेकिन यूपीएससी ने जबरदस्ती डब्ल्यू एच ओ और वर्ल्ड बैंक का नाम लिख दिया, वही इनफैक्ट हुआ है। कोई एक एनजीओ है यूएस बेस्ड वो करता है। मैंने आपको बताया था Environment के सेक्शन में कि यूपीएससी की आदत है कि दो, तीन स्टेटमेंट है, दो जेनरिक होगा और एक किसी स्टेटमेंट में किसी ऑर्गेनाइजेशन या इंस्टीट्यूशन का नाम वो स्वैप कर देगा, जो होगा उसके जगह कुछ और दे देगा। ये यूपीएससी करता है, जब नहीं पता है तो आप ये SMART GUESSWORK पे आप जा सकते हैं और ये SMART GUESSWORK पे आप जाते हैं। इनफैक्ट मैंने प्रीवियस ईयर के question paper में ये डिस्कस भी किया है, जो ये वीडियो अच्छे से देखे होंगे वो पहले वाले वीडियो तो उनको अच्छे से पता होगा, तो वो ये स-, ये इस सवाल को आसानी से सही करके आए होंगे। तो इसका आंसर है सी वन एंड थ्री, सॉरी इसका आंसर हाँ सी वन एंड थ्री, क्योंकि सेकंड गलत है। अब फिफ्टींथ पे आते हैं। अब ये lender of the last resort RBI क्यों है? क्योंकि ये बैंक्स को लोन देता है। अब ये गवर्नमेंट को फाइनेंस करता है, उसके लिए ये लेंडर ऑफ लास्ट रिजॉर्ट नहीं है। इतना कंसेप्चुअल क्लैरिटी आपके पास होना चाहिए। अब सिक्सटीन क्वेश्चन पे आते हैं। ये पता नहीं होगा, अगर पता है तो वेल एंड गुड, लेकिन बहुत कम चांस है कि आपको पता होगा। अब ध्यान से देखिए तो इसमें क्या है कि आपको ये सवाल समझ में आ गया कि इकोलॉजी Environment सेक्शन से आया हुआ है, कुछ करंट अफेयर्स का भी हो सकता है ये। अब इसमें एक करेक्ट आंसर है, तीन जो है वो इनकरेक्ट है। अब जो इनकरेक्ट होगा वो क्वेश्चन सेटर जबरदस्ती खुद से बनाया होगा। अब देखिए Ramsar, environment impact assessment, organic farming, ये सब थोड़ा लगता है कि हाँ जबरदस्ती अगर ऑप्शन बनाना है तो ये सब बनाया जा सकता है। तो आप बी सी डी देखेंगे तो वो बनाया जा सकता है। ये आपको लगेगा कि अगर आंसर बी सी डी में है तो जो क्वेश्चन सेटर है वो ए ऑप्शन बनाए कि इलेक्ट्रॉनिक्स के रिसाइकलिंग पे जाए, उसका बहुत कम चांस बनता है। नहीं समझ रहे हैं कि अगर लेट से आंसर बी है, लेट से अगर, तो चलो बी तो आंसर है, सी डी तो जेनरिक जेनरिक क्वेश्चन सेटर्स हो सकता है, लेकिन वो इलेक्ट्रॉनिक्स इंडस्ट्री के रिसाइकलिंग के बारे में बात करें, इतना ज़्यादा स्पेसिफिक हो जाए, ये कम चांस लग रहा है, क्योंकि बी सी डी थोड़ा जेनरिक है, ए थोड़ा स्पेसिफिक हो जा रहा है, तो वहीं से आपको थोड़ी फील आएगी कि आंसर इसका ए हो सकता है, और वहीं से करते तो हो जाता है। इनफैक्ट ये भी मेरे को डायरेक्टली पता नहीं था कि कोड ऑफ प्रैक्टिसेस जो are to code of practices है किससे रिलेटेड है। सेवनटीन क्वेश्चन पे आते हैं, डायरेक्टली मैं बताता हूँ। यहाँ पे क्या है कि they may release lethal quantities of carbon monoxide. Lethal की दैट कैन कॉज डेथ, इतना ज़्यादा तो नहीं होगा, ये चीज़ यहाँ पे एक्सट्रीम हो गई है, तो इसलिए फर्स्ट स्टेटमेंट गलत है, टू थ्री सही है, तो आंसर बी टू एंड थ्री हो जाएगा।
अब यहाँ पे फर्नेस ऑयल के बारे में बात करेंगे तो ठीक है, सल्फर इमिशन भी हो सकता है, पावर भी इससे जनरेट हो सकता है, ऑयल रिफाइनरी का ये बाय प्रोडक्ट है, तो ये सारा सही है, कुछ इसमें आपको एक्सट्रीम स्टेटमेंट नहीं लगेगा, तो उसमें सारा सही है, तो आंसर हो जाएगा डी वन टू थ्री। अब नाइनटीन पे आएंगे ब्लू कार्बन। अब मैंने कुछ बोला है कि कुछ सवाल एटिमोलॉजी से बनते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल खराई कैमल, तो खराई वर्ड खारा से आया, खारा मीन्स सॉल्टी वाटर, तो वहाँ से वो सवाल बन जाता। तो कुछ कुछ सवाल वहाँ से बन जाते हैं एटिमोलॉजी से कि वो जो वर्ड का नामांकन नॉमेनक्लेचर वही क्यों है ब्लू कार्बन, तो यहाँ ब्लू का क्या सिग्निफिकेंस होगा, ओशंस हो सकता है। तो आप देखेंगे बी सी डी में कुछ ब्लू का कुछ सिग्निफिकेंस नहीं दिखेगा, लेकिन ए में दिखेगा, तो आंसर वहीं से आ जाएगा, carbon captured by oceans and coastal ecosystems. Twenty में आते हैं, आप सवाल पढ़ लीजिए कि which of the following are most likely to be found surviving on a surface without soil. अब मशरूम को कभी आप विदाउट सॉइल नहीं देखे होंगे, मशरूम सबने देखा होगा लेकिन विदाउट सॉइल आपने नहीं देखा होगा, तो ए और डी तो आंसर नहीं होगा, बचा two only and two and three. Lichen क्या है, that is symbiotic relationship between algae and fungi, ठीक है, तो टू तो यहाँ पे है ही है क्योंकि बी सी में टू ऑप्शन है। और मॉस और फर्न में आपको अगर काई पता है, काई एक तरह का मतलब बेसिकली मॉस का ही एसोसिएट होता है, तो अगर आपको वो पता है तो ठीक है। फर्न भी आप कभी आप नहीं देखे होंगे कि वो विदाउट सॉइल उसको ग्रो किया जा सकता है, लेकिन ये जो मॉस जो है मोस्ट, अ, दोनों में डिफरेंस तो है, अलग-अलग ग्रुप है, एक शायद, अ, ये थैलोफाइटा है, ये ब्रायोफाइटा है, लेकिन, अ, दोनों बहुत ही सिमिलर होता है साइज में भी और कैरेक्टरिस्टिक्स में भी, तो मोस्ट प्रोबेबली ठीक है सी टू एंड थ्री आप मार सकते हैं, लेकिन दो ऑप्शन तो इजीली आप एलिमिनेट कर ही सकते हैं ए और डी, क्योंकि मशरूम कभी आप देखे नहीं होंगे कि विदाउट सॉइल ग्रो किया गया है। अब एक्वापोनिक्स की यहाँ बात नहीं हो रही है कि आप सॉल्यूशन में ग्रो कर रहे हैं प्लांट्स को विदाउट सॉइल। इसमें से मॉस्किटो रेपेलेंट कौन सा है? कांग्रेस ग्रास और एलिफेंट ग्रास आप अगर आपको पता होगा तो काफ़ी बड़ा होता है साइज में, तो ये मॉस्किटो रेपेलेंट का कम चांस है कि ये मॉस्किटो रेपेलेंट होगा। नट ग्रास और लेमन ग्रास, अब लेमन ग्रास का लेमन से कुछ लेना देना नहीं है, लेकिन नाम उसका लेमन ग्रास आप सोचिए नॉमेनक्लेचर के एंगल से या फिर एटिमोलॉजी के एंगल से उसका नाम लेमन ग्रास इसलिए पड़ा होगा कि उसमें लेमन जैसी कुछ कैरेक्टरिस्टिक होगी, या तो सेंट होगा या कुछ कैरेक्टरिस्टिक होगी। अब लेमन बाय इटसेल्फ थोड़ा सा वो, अ, एंटी मतलब, अ, फंजाई को किल करने में, इंसेक्ट्स को किल करने में वो हेल्पफुल होता है, एक तरह का एक जर्मिसाइडल है, जर्म्स को मार सकता है या फिर इंसेक्ट्स को मार सकता है।
तो आप वहाँ से अगर सोचे तो आपका यहाँ आंसर निकल जाएगा लेमन ग्रास। तो इनफैक्ट मतलब मार सकता है यहाँ पे मॉस्किटो रेपेलेंट ही बोल रहा है कि वो दूर भगा सकता है उसको, तो इतना काम तो कर सकता है कि अब लेमन ग्रास का लेमन नाम ही इसलिए पड़ा होगा क्योंकि लेमन से आया है, तो लेमन से इस ग्रास का मतलब लेमन प्लांट से कुछ, आ, कुछ तो सिनोनिमस होगा, कुछ तो एक जैसा कुछ होगा कैरेक्टरिस्टिक्स। अब यहाँ पे लेमन वर्ड देखेंगे तो यहाँ से आपको थोड़ा फील आएगा कि एक चलो हाँ ये इंसेक्ट्स को दूर तो भगाता है, अगर लेमन का जो भी जूस होता है that can wipe off insects. तो वहाँ से अगर एटिमोलॉजी से आप सोचे तो आंसर आ जाएगा। इनफैक्ट ठीक है, मेरे को डायरेक्टली पता था क्योंकि मेरा फॉरेस्ट्री मतलब उस सर्विस से हूँ और फिर ये ऑप्शनल की मैंने पढ़ाई करी थी। हाँ, consider the following organisms, which of the following are primary producers of food chains. Cyanobacteria blue green algae है, तो ये भी डेफिनेटली प्रोड्यूसर है। डायटम्स भी ओशंस में प्रोड्यूसर्स होते हैं, तो टू और थ्री तो हैं और यहीं से आपका आंसर निकल जाएगा। Consider the following, which of the following can roll up to protect itself. Pangolin के बारे में आपको पता होगा, पेंगोलिन सबसे ज़्यादा जिसकी तस्करी होती है एनिमल्स में वो पेंगोलिन है। और पेंगोलिन मतलब ये एंटीटर है, इसके स्किल्स ये गोल गोल घूम जाता है पेंगोलिन, तो ये आपको तो पता होगा अगर वीडियो आप देखे होंगे तो। थ्री तो होगा, तो बच्चा सी थ्री ओनली और डी वन एंड थ्री। अब आपको हेजहॉग के बारे में पता है तो ठीक है, नहीं तो आप दो ऑप्शंस के बीच में खेल के वहाँ पे आप सोच सकते हैं। आंसर इसका डी वन एंड थ्री है। ये हेजहॉग के बारे में मेरे को भी नहीं पता था, लेकिन हाँ अब यहाँ से आप गेस वर्क ले सकते हो क्योंकि आपके पास दो ऑप्शन बचे हुए हैं। इसके आगे आप क्या करेंगे, आपको नॉलेज है तो ठीक है, नहीं तो आपको गेस वर्क डायरेक्टली ही लेना पड़ेगा। हाँ, ट्वेंटी फोर क्वेश्चन के ऊपर आते हैं हम। यहाँ पे ध्यान से देखिए, आपके पांच स्टेटमेंट है, तो बस आपको पहले ये पता करना है कि कौन से स्टेटमेंट पक्का सही है, कौन सा पक्का गलत है, कौन सा गलत भी हो सकता है सही भी हो सकता है। अब देखिए यहाँ पे it was first endorsed at United Nations climate summit in 2014, तो ये ईयर गलत हो सकता है ज़्यादा से ज़्यादा। It endorses a global timeline to end the loss of forest, generic statement है, ये सही होगा। इट इज लीगली बाइंडिंग, तो ये हो सकता है कि नॉन लीगली बाइंडिंग हो, तो यहाँ पे ये गलत हो सकता है। It is endorsed by governments, big companies and indigenous communities, ठीक है, ये भी सही होगा, ये भी जेनरिक स्टेटमेंट है। टू और फोर तो होगा ही। India is one of the signatories, हो सकता है ना हो, तो वन थ्री और फाइव गलत हो सकता है, लेकिन टू और फोर तो पक्का सही है। टू और फोर पक्का सही है, तो अब ये टू और फोर स्टेटमेंट के लिए ए में ही है, तो वहीं से आपका आंसर आ जाएगा। कभी कभी कॉमन सेंस से इतना आसानी से आप सॉल्व कर सकते हैं कि उसकी कोई मतलब हद नहीं है। Magnetite particles suspected to cause uh, neurodegenerative problems are generated as environment pollutants from which of the following sources?
तो कहीं से भी हो सकता है, ऐसा कुछ नहीं कि यहाँ से नहीं होगा, तो आंसर डी होगा इसका। अब मैंने आपको बताया कि कुछ कुछ सवाल पहले भी आते थे कि ये किस, ये गैस किस प्लांट से इमिट हो सकती है, किस किस इंडस्ट्री से इमिट हो सकती है, क्या क्या इसका सोर्सेस हो सकता है, चार पाँच सोर्सेस होगा और फिर आपसे इस तरह से ए बी सी डी होगा, और जो उसमें generally answer all of the above होता है, क्योंकि आप किसी भी एक पर्टिकुलर स्टेटमेंट को आप गलत साबित नहीं कर सकते हैं। जब गलत साबित नहीं कर सकते हैं तो डेफिनेटली सारा आंसर होगा ही होगा। Which of the following is a filter feeder. अगर आप इसमें से ऑयस्टर को आपने अगर देखा होगा तो आप आसानी से अपने विजुअल मेमोरी के मुताबिक इसको सॉल्व कर पाते। अब इसमें तो मैं ये बता सकता हूँ। ट्वेंटी सेवन में अगर मैं बताऊँ तो यहाँ पे carbon cycle, nitrogen cycle, sulphur cycle, सब ये सब गैसियस साइकिल्स है। फॉस्फोरस ही रॉक साइकिल में आता है, तो वहीं वेदरिंग ऑफ रॉक से रिलेटेड है, तो वहीं से आपका आंसर निकल जाएगा। इनमें से कौन से डेट्रिटिवोर्स हैं? अब जेलीफिश तो डेट्रिटिवोर नहीं है, ये तो आपको पता होगा, ये तो आप गोवा गए होंगे, बीच गए होंगे तो आपको सी साइड्स, सी शोर पे आपको ये दिखा होगा, तो टू तो नहीं होगा, वहीं से आपका आंसर आ जाएगा सी। अब ट्वेंटी नाइन्थ जो सवाल, सॉरी ट्वेंटी एट्थ आएगा, हाँ ट्वेंटी एट्थ हो गया। ट्वेंटी नाइन्थ जो सवाल है, अब कॉमन कार्बन मेट्रिक इनमें से किससे रिलेटेड है? यहाँ भी कार्बन फुट, सब कार्बन फुटप्रिंट से रिलेटेड है। अब ये थोड़ा सा फैक्चुअल हो जाएगा, आप मतलब मेरा भी गलत हुआ था, मेरे को मैं इसमें कोई स्ट्रॉन्ग लॉजिक नहीं निकला। अगर आपके पास अगर निकल रहा होगा तो डेफिनेटली आप कमेंट सेक्शन में इसमें आप बताइएगा। तो इसमें आगे बढ़ जाते हैं, कुछ स्ट्रॉन्ग लॉजिक मेरे पास SMART GUESSWORK इसके बारे में तो नहीं है। अब थर्टीएथ पे आते हैं। Which of the following can establish symbiotic relationship with other organism? कर सकता है, तो ऐसा कौन ही ऑर्गेनिज्म होगा जो सिम्बियोटिक रिलेशनशिप नहीं करे या नहीं कर सकता है? क्यों नहीं कर सकता है? सब कर सकते हैं। हर किसी को सिम्बियोसिस में कि दोनों ऑर्गेनिज्म एक दूसरे को कुछ ना कुछ फ़ायदा दे, तो हर किसी को वो कोऑपरेशन और सिम्बायोसिस पसंद ही आती है। तो आंसर डी होगा वन टू थ्री। अब थर्टी फर्स्ट पे आते हैं। चौसठ योगिनी टेम्पल। अब यहाँ पे डायरेक्टली देखिए, it is the only circular temple built in India. यहीं से सेकंड गलत है आपका आंसर निकल जाएगा। और बाद बाकी भी आप दिमाग लगाएंगे तो वहाँ से भी आंसर निकल सकता है। थर्टी टू करंट अफेयर्स में था धोलावीरा, ये वाटर हार्वेस्टिंग के लिए फेमस है। अब धोलावीरा से रिलेटेड सवाल मेंस में भी आ सकता है। आपको पता होना चाहिए धोलावीरा दो नदी के बीच में था और दो नदी, दोनों नदी पे डैम थे और सोलर रिजर्वायर्स बनाया गया था। और वो वाटर हार्वेस्टिंग स्ट्रक्चर इतना अच्छा था कि अगर ड्रॉट आ गए या फिर नदी में पानी नहीं रहे तो रिजर्वायर में इतना पानी रहता था कि एक साल तक पूरे धोलावीरा की पॉपुलेशन को फीड किया जा सकता था, वाटर की नेसेसिटी को सर्व किया जा सकता था। ये इतना पावरफुल इनके वाटर हार्वेस्टिंग स्ट्रक्चर था।
अब चूंकि आर्किटेक्चर आपके मेंस के सिलेबस में है, आप अगर जी एस वन का जो कल्चर का सिलेबस देखेंगे उसमें salient features of art and culture, उसमें तीन टॉपिक लिखा है, आर्ट फॉर्म्स, लिटरेचर और आर्किटेक्चर। तो आपको लिटरेचर और आर्किटेक्चर अच्छे से करना है। तो ये तो करंट अफेयर्स का था, तो आपको पता भी होगा, और इनफैक्ट यहाँ पे यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट का स्टेटस भी मिला था। अब थर्टी थ्री ये काफ़ी फैक्चुअल है, तो मैं इसमें कुछ डिस्कस नहीं कर सकता। इसका जो आंसर है ये वन ओनली है, ब्रोच। अब थर्टी फोर पे आते हैं। थर्टी फोर बहुत ही सिंपल सवाल है। इसमें से पूछा गया है कि गुप्ता के फॉल से लेकर हर्षवर्धन के राइज तक कौन कौन सी डायनेस्टी थी। हर्षवर्धन आपको पता होगा पुष्यभूति डायनेस्टी का था, तो मेजर डायनेस्टी आपको पता होनी चाहिए और उसका लगभग टाइमलाइन पता होना चाहिए। तो गुप्तास तो होगा ही, गुप्ता से पुष्यभूति तक गुप्ता आएगा और पुष्यभूति आएगा, तो वन वन थ्री आएगा। वन वन थ्री किस में है, तो केवल बी में, और वहीं आपका आंसर हो जाएगा। बहुत ही सिंपल है। थर्टी फिफ्थ पे आते हैं। वुमेन किसमें किसमें एक्सपर्ट थी? सब में ही होंगे, क्यों नहीं हो सकती है? कोई एक ऐसा आपको लॉजिक नहीं मिलेगा कि एक में नहीं होंगी। अब थर्टी सिक्स काफ़ी फैक्चुअल है, अब पता है तो पता है, नहीं तो आप ज़्यादा इसमें कुछ कर नहीं सकते हैं। फोर्टी थर्टी सेवन्थ पे आते हैं। आपको बुर्जाहोम पता होगा कि आप मेसोलिथिक न्यूलिथिक साइट्स में पढ़ेंगे तो उस समय आपको रॉक कट श्राइन्स तो नहीं मिलेंगे, तो वन तो नहीं होगा, बचा सी और डी। अब terracotta art Indus valley civilization से आपको मिलते आ रहा है, तो ज़्यादा चांस है कि इंडस वैली सिविलाइजेशन के बाद कोई भी साइट हो तो वहाँ पे मिलेगा, तो आप लेके चल सकते हैं कि टू भी सही होगा। तो आंसर में से आ जाएगा D two and three. Burzahom rock cut shrine तो नहीं होगा। बुर्जाहोम अगर आपको इतना पता है कि ये इंडस वैली सिविलाइजेशन से पहले मेसोलिथिक न्यूलिथिक एज के टाइम का है। बुर्जाहोम इनफैक्ट मेरे को जहाँ तक याद आ रहा है ये जम्मू एंड कश्मीर में है। अब ये रॉक कट श्राइन्स तो नहीं होंगे क्योंकि इंडस वैली सिविलाइजेशन से पहले आपको श्राइन्स मिले न्यूलिथिक मेसोलिथिक एज में तो नहीं हुआ है, आप इतना तो अपने हिस्ट्री आपने पढ़ी होगी, तो वन नहीं होगा। और टू का चांस सही होने का ज़्यादा है, अगर सी डी में कंपेयर करेंगे तो तीन तो सही है ही, अब दो ही पे डिपेंड करता है। तो टेराकोटा आर्ट तो ज़्यादा चांस है मिल जाए, क्योंकि terracotta art Indus valley civilization से मिलते आ रहा है, उसके बाद भी मिलता ही आ रहा है टेराकोटा आर्ट, तो वहाँ मिले तो उसका चांस ज़्यादा है सही होने का, लॉजिकली अगर देखें। हाँ, अब थर्टी एट देखते हैं। आपने पद्मावत मूवी देखी होगी तो आपको पता होगा कि इल्तुतमिश मंगोल से लड़ने गया था, और थोड़ी हिस्ट्री पढ़ी होगी तो पता है कि चंगेज खान अटैक किया था, तो फर्स्ट तो सही है। अब तैमूर इंडिया पे अटैक किया था थर्टीन नाइनटी एट में। आपको अगर डायनेस्टी का सीक्वेंस पता है कि स्लेब के बाद आए थे कौन, तो खिलजी, खिलजी के बाद तुगलक, तुगलक के बाद सैयद, और सैयद के बाद लोदी। जो सैयद थे वो तैमूर के ही थोड़े वंशज थे या उनके गुलाम टाइप के थे। तो जब तुगलक डायनेस्टी एंड होगी उसके बाद सैयद आएंगे, मतलब कि तैमूर तुगलक डायनेस्टी के एंड में अटैक करेगा। अब मोहम्मद बिन तुगलक के बाद फिरोज शाह तुगलक है, उसके बाद भी कुछ तुगलक है, उसके बाद लास्ट तुगलक रूलर होगा जब तैमूर अटैक करेगा। तो मोहम्मद बिन तुगलक के टाइम में तो अटैक नहीं करेगा, तो बी और डी यहाँ से जाएगा, तो आपका आंसर यहाँ से ए वन ओनली आ जाएगा। वास्को डी गामा 1498 में आया था, तो उस समय आपको कृष्णदेव राय का तो टाइम पीरियड पता होना चाहिए, तो 1498 से तो ये पहले का था। विजयनगर डायनेस्टी और चोला डायनेस्टी इंपॉर्टेंट है यूपीएससी के एंगल से। अब 39 की बात करें तो वन और थर्ड जेनरिक स्टेटमेंट है, तो सी और डी में आंसर होगा। अब सेकंड अगर हम बात करें तो अब ये गोवा में मरा है कि नहीं मरा है, यहीं पे ये फैक्चुअल चीज़ है। अगर मरा होगा तो आंसर डी होगा, नहीं मरा होगा तो आंसर सी होगा। मेरे को भी नहीं पता था, इनफैक्ट मैं भी इसमें यहाँ पे डी मार्क कर दिया था, लेकिन आंसर इसका सी है। तो अब ये थोड़ा अब दो ऑप्शन के बीच में आप खेलने वाली बात है, जस्ट आप ए और बी को तो एलिमिनेट कर सकते थे। फोर्टी काफ़ी फैक्चुअल सा है तो इसको मैं नहीं डिस्कस कर रहा। फोर्टी फर्स्ट पे आते हैं। अब मैं कल्चर की अगर बात करूँ तो मैंने आपको बताया कि तीन, अगर मेंस के एंगल से देखेंगे तो इंडियन कल्चर में तीन टॉपिक काफ़ी इंपॉर्टेंट, आर्किटेक्चर, लिटरेचर और other art forms. Architecture, literature तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो लिटरेचर फ्रॉम मतलब इंडस वैली सिविलाइजेशन या फिर मौर्यन, गुप्ता, दिल्ली सल्तनत, मुगल, ये सब आपको पता होना चाहिए कि कौन इंपॉर्टेंट बुक्स हैं, राइटर्स क्या हैं, इंपॉर्टेंट डायनेस्टी में कैसे लिटरेचर ग्रो किया गया था, संस्कृत लिटरेचर का ग्रोथ, या फिर लिटरेचर से रिलेटेड कि कौन राइटर्स हैं, कौन उनकी बुक्स हैं। तो आप अगर इतना ही करेंगे तो उसमें से आप ये सवाल तो आंसर कर लेते, क्योंकि उत्तर रामचरितम एक बुक है भावभूति के द्वारा, तो वहीं से आपका आंसर आ जाएगा ये प्ले राइट्स। तो लिटरेचर आर्किटेक्चर टॉपिक अगर अच्छे से करेंगे, जैसे अजंता एलोरा से रिलेटेड, इनफैक्ट मतलब लिटरेचर और आर्किटेक्चर मेंस के लिए इंपॉर्टेंट है और मेंस में सवाल आते भी हैं। अब prelims में भी आ जाएंगे, जैसे लिटरेचर का आ गया, एक सवाल अजंता से रिलेटेड आया है, वो आर्किटेक्चर में काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि अजंता वघोरा नदी के किनारे, यही आपको पता है, तो वहाँ पे आपका आसानी से सॉल्व हो जाता है। फोर्टी टू पे अगर आएंगे तो ये सिंपल सवाल है, ये तो फर्स्ट ज़बरदस्ती का बनाया गया है, सेकंड तो सही है, इतना तो आपको पता होगा। एक थोड़ा सिंपल सा सवाल है, इसका आंसर है B two only. Forty third पे आते हैं तो अब ये भी एक मॉडर्न इंडिया का एक सिंपल सा ही सवाल है, तो इसका आंसर है ए। इनफैक्ट फोर्टी फोर्थ की अगर मैं बात करूं तो अब ये थोड़ा फैक्चुअल सवाल है, ये मुझे भी नहीं पता था, मैं भी अगर गेस करता तो नेहरू करता, क्योंकि वो उन्होंने जो डिस्कवरी ऑफ इंडिया बुक लिखी थी वो जेल से लिखी थी, लेकिन इसका आंसर है मोहनदास करमचंद गांधी। फोर्टी फाइव की बात करूँ मेडाइवल इंडिया का, अभी ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर की बात है कि अब जो कंट्री है, मतलब कि जो पूरा किंगडम है, उसमें बहुत सूबे होंगे, उसमें कुछ सरकार होगी और कुछ फिर परगना होगा, फिर गांव होगा। ये स्ट्रक्चर, एडमिनिस्ट्रेटिव स्ट्रक्चर आपको पता है। अब मैक्सिमम ये दिल्ली सल्तनत में या फिर मुगल एडमिनिस्ट्रेशन में सब में यही कॉपी होता है। तो आपने अगर कहीं पे भी हिस्ट्री थोड़ी अच्छे से पढ़ी होगी एंशिएंट मिडाइवल, तो ये आप आसानी से कर लेते। 46, 47 तो ईजी क्वेश्चन, अगर आपने मॉडर्न इंडिया स्पेक्ट्रम भी इनफैक्ट लाइन बाय लाइन पढ़ी है तो ये आपको पता होगा। अब 48 की बात करते हैं। अब रोहिलखंड यहाँ पे यूपी में है, तो अहमद शाह दुर्रानी जो है पानीपत की तीसरी लड़ाई में मतलब पानी तक, पानीपत तक पहुंचा था, तो इसका चांस कम है कि Rohilkhand kingdom territories occupied by Ahmad Shah Durrani से बना होगा, क्योंकि ये रोहिलखंड किंगडम यूपी में और Ahmad Shah Durrani third battle of Panipat में पार्टिसिपेट किया था, तो पानीपत, आ, हरियाणा में। तो अब Rohilkhand kingdom was formed out of the territories occupied by Ahmad Shah Durrani, ये इसका चांस कम है। और उसके बाद, अ, सेकंड तो सही है, और फर्स्ट जो है Nizamat of Arcot emerged out of, uh, Hyderabad state. अब ये, uh, सही है या गलत है इस पर डिपेंड करेगा कि आंसर ए और बी में होगा। अब कुछ कोचिंग में भी ये थोड़ा सा डिफरेंस आ रहा था। अब, uh, मैंने गूगल पे चेक किया था तो उसमें ये आ रहा था कि Nizamat of Arcot, uh, was dependency of Hyderabad state. अब उसको क्या ले, इमर्ज आउट ऑफ ले, इसको सही माने गलत माने, तो उसमें थोड़ा सा, अ, डाइकोटॉमी है। अब जो आंसर एक्सेप्ट किया जाए, लेकिन आप दो ऑप्शन को एलिमिनेट कर सकते हैं, बस मेरे को ये बताना था। फोर्टी नाइन्थ मैंने आपको पहले ही बता दिया कि आर्किटेक्चर लिटरेचर आपको डेप्थ में पढ़ना है, वो प्री और मेंस के लिए इंपॉर्टेंट हो जाएगा। और अजंता एलोरा से रिलेटेड हर साल, हर साल नहीं तो कम से कम दो साल में एक बार यूपीएससी सवाल पूछती ही पूछती है। तो अजंता एलोरा पे आप विकीपीडिया भी पढ़ लेंगे तो डैट विल बी इंपॉर्टेंट, और वहाँ से आपका आंसर यहाँ पे निकल जाएगा फोर्टी नाइन में ए। फिफ्टी में बात करेंगे, एक सिंपल सा कैच है। सेकंड स्टेटमेंट देखेंगे आपको लगेगा कि सही होना चाहिए और सही भी है। अगर फर्स्ट स्टेटमेंट देखेंगे तो अब मदर लैंग्वेज की बात है तो ये यूनिसेफ नहीं करेगा, ये चिल्ड्रन इमरजेंसी फंड है, करेगा तो यूनेस्को करेगा, और वही ये कैच था। और मैंने बोला कुछ जो ऑर्गेनाइजेशन में वो स्वैपिंग करते हैं, तो ये स्वैपिंग थी, और वन गलत है, टू आंसर हो जाएगा, टू ओनली। फिफ्टी फर्स्ट में अगर आप देखेंगे तो पर्माकल्चर लगभग ऑर्गेनिक फार्मिंग जैसा है, तो फर्स्ट सेकंड और थर्ड स्टेटमेंट आपको सही लगेगा। फोर्थ में जाएंगे कि practice of mulching is very important in permaculture but not necessarily so in the conventional farming. तो ये भी हाँ ठीक है, कन्वेंशनल फार्मिंग में उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट तो नहीं है। अब थर्ड स्टेटमेंट देखिए कि conventional chemical farming is easily possible in semi arid regions but permaculture farming is not so easily possible in such regions. Not so possible. अब क्यों नहीं हो सकता? डेफिनेटली हो सकता है, जब कन्वेंशनल फार्मिंग हो सकता है तो पर्माकल्चर भी हो ही सकता है। तो ये थर्ड गलत है। मल्चिंग ज़्यादा इंपॉर्टेंट किसमें है? तो पर्माकल्चर में है, केमिकल फार्मिंग में तो नहीं होगा। तो थर्ड तो गलत है, फोर्थ सही है। थर्ड गलत है तो वहाँ से अब फोर्थ सही है, अब बचा बी और सी। और वन और टू भी आप पढ़ेंगे ना तो ये सही सही लगेगा कि पर्माकल्चर ये दिखाएगा कैसे पर्माकल्चर बेटर है, तो वो भी सही लगेगा, तो आंसर वन टू फोर हो जाएगा। पाम ऑयल के बारे में बात करें तो टू और थ्री, पाम ऑयल के बारे में आपको पता होगा कि इस पाम का जो यील्ड होता है काफ़ी ज़्यादा होता है। पाम ऑयल का पर्पस मल्टीपर्पस है और इसका कॉस्ट भी काफ़ी कम होता है, इसलिए इंडिया इंपोर्ट भी काफ़ी ज़्यादा करता है। तो जो सेकंड और थर्ड स्टेटमेंट है तो ठीक है, ये लगेंगे कि हाँ सही हो सकता है। फर्स्ट पे आपको लगेगा सही होगा क्योंकि आप इंडोनेशिया, मलेशिया वहाँ से इंडिया इंपोर्ट करता था, लेकिन ये नेटिव अफ्रीका का है। अब ये थोड़ा फैक्चुअल है, आपको पता है तो पता है, नहीं तो ये गलत होगा आपका। इसका आंसर है बी टू एंड थ्री। लेकिन हाँ, कुछ ऑप्शन टू और थ्री सही है तो आप दो ऑप्शन के आसपास तो आ जाएंगे बी और डी में। अब फिफ्टी थर्ड, अब ये रिवर सिस्टम मैंने ज्योग्राफी में, आप मेरी अगर वीडियो रेगुलरली आप वॉच करते हैं तो आपको पता होगा कि जो रिवर सिस्टम से रिलेटेड सवाल पूछे जाते हैं prelims में, और दो दो सवाल आए हुए हैं, तो आपको इतना ही पता होगा कि जो इंडस में जाके फाइनली ये पांच नदी जो है झेलम, चिनाब, रावी, ब्यास, सतलज में जाके सीधे चिनाब मिलती है। चिनाब में ऊपर से झेलम मिलती है और नीचे से जो मिलती है वो मिलती है सतलज, और फिर सतलज में मिलती है रावी, और रावी में मिलती है ब्यास। इतना आपको पता है तो वहीं से आपका आंसर निकल जाएगा, और ये पता भी होना चाहिए। अब ये फिफ्टी फोर्थ थोड़ा फैक्चुअल, इसमें मैं कुछ आपको बता नहीं सकता। फिफ्टी फिफ्थ में आते हैं, आप देखिए जो स्वर्ण रेखा है ये झारखंड में बहती है, तो अब झारखंड में ईस्टर्न घाट तो नहीं आता है, तो थ्री तो नहीं होगा। अब बचा ए और बी में, तो मतलब टू तो होगा। अब ब्राह्मणी नदी जो है क्या कि ये शंख और साउथ कोयल नदी मिलके फाइनली वो ब्राह्मणी बनाती है और जाके ये उड़ीसा के कोस्ट तक ये जाती है। तो ये ईस्टर्न घाट के डेफिनेटली लेफ्ट साइड से ही स्टार्ट होती होगी, क्योंकि साउथ कोयल नदी झारखंड में है और वहाँ पे आपको ईस्टर्न घाट तो नहीं मिलेगा, तो वन भी नहीं होगा, तो आंसर हो जाएगा B two and four. Fifty six पे आते हैं। फिर यहाँ पे वही है कि यहाँ पे इंटरनेशनल सीबेड अथॉरिटी की जगह ये लिख दिया है ग्लोबल ओशन कमीशन, और बाद बाकी दोनों सही है। ये दोनों जेनरिक स्टेटमेंट भी है और ये आपको पता भी होगा इनफैक्ट, और मैंने आपको बताया भी कि इंस्टीट्यूशन की स्वैपिंग काफ़ी करता है, जो एक्चुअल होता है उसके लिए कुछ और रख देंगे और वो स्टेटमेंट गलत हो जाता है। Least water efficient sugar cane है, तो इसमें कुछ हर किसी को पता होगा, हर किसी को सही भी होगा। फिफ्टी एट ज्योग्राफी का एकदम बेसिक कंसेप्चुअल है। अगर आप ट्रेड विंड्स और वेस्टर्लीज का डायरेक्शन बनाएंगे अर्थ पे तो आपको ये आंसर आसानी से निकल जाएगा, आंसर इसका सी है। फिफ्टी नाइन पे आते हैं। अब फिफ्टी नाइन पे आप देखेंगे जब तीनों स्टेटमेंट को पढ़ेंगे कि the climate smart village approach in India is a part of the project led by climate change, agriculture and food security and international research programme. हो सकता है सही, कुछ ऐसा इसमें एक्सट्रीम नहीं है या फिर कुछ गलत जहाँ पे आपकी घंटी खड़ी हो जाए तो वैसा तो नहीं है। The project of C C E F S is carried under the consultative group on C G R headquarter in France. हो सकता है।
The International Crop Research Institute of Semi Arid Tropics is one of the C G I R research centres हो सकता है। तो तीनों आपको लग रहा है कि ठीक है सही हो सकता है, तो आप वन टू थ्री के साथ जा सकते हैं। लेकिन फिर भी होता है कभी आपको लगेगा कि नहीं तीनों तो सही नहीं होगा, एक तो गलत होगा, किसी आपको एक को गलत मानोगे और फिर आप कुछ टिक करोगे तो वो भी हो सकता है। तो अब at the end of the day आपको रिस्क लेना है, लेकिन तीनों आपको सही लग रहा है, कुछ ऐसा इसमें कुछ एक्सट्रीम स्टेटमेंट नहीं है, तो आप तीनों सही है। सिक्सटी आप ज्योग्राफी का बेसिक कंसेप्ट क्लियर है तो आप आसानी से इसका आंसर निकाल सकते हो, रेन फॉरेस्ट। अब सिक्सटी फर्स्ट पे आते हैं। अब आप ग्रासलैंड इकोसिस्टम में देखेंगे तो वहाँ पे फॉरेस्ट फायर्स काफ़ी होते हैं और ग्रेजिंग काफ़ी होती है, ये पता है आपको, पता ही होना चाहिए इनफैक्ट, तो वहीं से आपका आंसर निकल जाएगा। आप नेशनल ज्योग्राफिक या फिर डिस्कवरी देखे होगे तो आपको पता होगा काफ़ी हर्बीवोर्स होते हैं वहाँ पे, जेब्राज वगैरह, तो ग्रेजिंग काफ़ी होती है, फॉरेस्ट फायर्स भी काफ़ी होता है। तो टू और थ्री होना, वहीं से आपका आंसर निकल जाएगा सी टू थ्री फोर। अब आते हैं सिक्सटी टू पे। अब वाटर का सोर्स, अब टेंथ की आप ज्योग्राफी पढ़ोगे तो वहीं से आपको पता होगा कि जो इन, जो अर्थ में जितना भी वाटर है तो 97% ओशंस में 3% ही जो है वो फ्रेश वाटर है। उस 3% में भी 70% जो है पोलर आइस कैप्स में ही है और लगभग लगभग 29% जो है वो ग्राउंड वाटर में है, बचा 1% सरफेस वाटर है, उसमें भी सबसे ज़्यादा परमाफ्रॉस्ट है, फिर लेक्स और रिवर्स में आता है। तो ये एक पाई चार्ट फ्लो चार्ट आपको कोचिंग में भी बताया जाता होगा और इनफैक्ट आपके क्लास टेंथ के ज्योग्राफी में भी है, तो वहीं से आपका आसान ये सवाल निकल जाएगा। सिक्सटी थर्ड, हाँ सिक्सटी थर्ड आप देखिए, अब इसमें से क्या है कि पांच स्टेटमेंट आपको पहचानना है कौन सा सही है, कौन सा गलत है, कौन सा सही भी हो सकता है गलत भी हो सकता है। अब India exports tamarind and seeds of moringa कर सकता है, क्यों नहीं एक्सपोर्ट कर सकता है, बहुत सारे पेड़ होते हैं और टैमरिंड इमली तो होता ही होगा, मोरिंगा भी आप होता ही होगा। Seeds of moringa and tamarind can be used in the production of biofuels, क्यों नहीं कर सकते, कर सकते हैं। तो ये दोनों आपको जेनरिक सा सही लगेगा, इसमें कुछ गलत होने का ज़्यादा चांस नहीं है। Most of the tamarind is collected as minor forest produce, ये हो सकता है गलत हो, लेकिन उतना भी गलत होने के चांस नहीं लग रहा है कि अब अब tamarind is endemic to South Asia, कोई जरूरी नहीं है ना हो किसी दूसरे कंट्री का इंडेमिक हो या इंडेमिक ही नहीं हो, बहुत कंट्री में पाया जाता हो। Moringa is a leguminous evergreen tree, अब एवरग्रीन भी नहीं हो सकता है, हो सकता है ये डेसिडुअस हो, हो सकता है ये लेग्यूमिनस ही नहीं हो, नॉन लेग्यूमिनस हो। तो वन और टू के गलत होने के चांसेस तो हैं कि एंडेमिक नहीं हो, लेग्यूमिनस नहीं हो, एवरग्रीन नहीं हो। फोर फाइव तो सही है और थ्री बीच का है, तो फोर फाइव सही है तो ए और बी में आंसर होगा। अब इनमें से देखेंगे थ्री ज़्यादा सही होने के चांस लग रहा है as compare to one and two का सही होना, कि वन और टू थोड़ा ज़्यादा गलत लग रहा है, थ्री थोड़ा ज़्यादा सही लग रहा है, इसलिए थ्री फोर फाइव आप मार सकते हैं। और इनफैक्ट ऐसे भी देखेंगे कि वन टू और थ्री फोर फाइव, अब दो स्टेटमेंट की एक साथ सही होने की प्रोबेबिलिटी थोड़ी कम होती है, एक स्टेटमेंट की इंडिविजुअली सही होने की प्रोबेबिलिटी थोड़ी ज़्यादा होगी। ये भी सही हो ये भी सही हो, प्रोबेबिलिटी कितना है one by two into one by two, one by four. अब ये केवल अकेला सही हो उसकी प्रोबेबिलिटी क्या है, हाफ।
तो इसके सही होने की, ए के आंसर होने की प्रोबेबिलिटी कितनी हो जाएगी जब वन और, जैसे फोर और फाइव तो आपका सही है, बचा क्या वन और टू केवल सही है या फिर वन टू गलत है, केवल थ्री सही है। तो आप देखेंगे कि वन टू के साथ में सही होने की प्रोबेबिलिटी कम होगी, दो स्टेटमेंट साथ में सही हो उसकी प्रोबेबिलिटी कम होती है, half into half one by four twenty five percent. Three के सही होने की प्रोबेबिलिटी है फिफ्टी परसेंट, तो आप बी के साथ जा सकते हो, और ऐसे भी वन और टू आपको ज़्यादा गलत ही लगेगा। सिक्सटी फोर्थ बहुत ही ईजी सवाल है, इसमें बताने की कुछ बात ही नहीं है, आप वोल्केनिक रॉक इसका आंसर है। सिक्सटी फिफ्थ पे आते हैं। With reference to the recent developments regarding recombinant vector vaccine, consider the following statement. Genetic engineering is applied in the development of this vaccine, सही है। Bacteria and viruses can be used as vectors, सही है, कुछ इसमें आपको गलत नहीं लगेगा, इसका आंसर सी है। सिक्सटी सिक्स काफ़ी कंसेप्चुअल है। Uh, passing on mitochondrial diseases from parent to child can be prevented by mitochondrial replacement therapy either before or after IVF of egg, सही है। Child inherits mitochondrial diseases entirely from the mother, so ये भी सही है, तो आंसर इसका सी हो जाएगा। बॉलगार्ड वन टू क्या है, ये जीएम क्रॉप से रिलेटेड है, तो वहीं से आपका आंसर आ जाएगा, ये तो पता ही होगा। हाँ, सिक्सटी एट में आते हैं। अब प्रेशर कुकर में जो temperature at which the food is cooked depends mainly upon which of the following. अब गैस में अगर आपको ये पता होगा कि PV is equal to NRT, Gay Lussac's law होता है। <coughs> तो temperature at which food is cooked will depend on the pressure inside the pressure cooker, और वो प्रेशर किस पे डिपेंड करेगा, वेट ऑफ द लिड, मतलब, uh, weight of the lid. Pressure होगा क्या, in fact M G upon area. Pressure क्या होता है, फोर्स अपॉन एरिया, फोर्स होगा यहाँ पे M G mass into acceleration due to gravity, तो वेट ऑफ द लिड पे तो डिपेंड करेगा, एरिया ऑफ द होल पे भी डिपेंड करेगा कि एरिया अगर मान लीजिए जीरो हो गया तो प्रेशर काफ़ी ज़्यादा होगा, एरिया बढ़ाते जाएँगे प्रेशर कम होते जाएगा, ऑब्वियस सी बात है, लॉजिकली आप देखिए तो वन ऑन थ्री तो होगा। और ये टेम्परेचर ऑफ द फ्लेम पे डिपेंड नहीं करेगा, ये temperature of the food inside the pressure cooker पे डिपेंड करेगा। तो ये थोड़ा सा ट्रिकी था, गलत भी होने का चांस था, अगर साइंस बैकग्राउंड से हैं तो ठीक है, आप ये सही कर सकते हैं। अब ये वायरस तभी एग्जिस्ट कर सकता है जब वो लिविंग मीडियम में हो, आर्टिफिशियल मीडियम में ये जिंदा नहीं रह सकता है वायरस, ये आपको पता होगा, वहीं से आपका आंसर निकल जाएगा। सेवेंटी में देखेंगे कि जो आरएनए होता है वो सिंगल स्टैंडर्ड होता है, डीएनए जो होता है वो डबल स्टैंडर्ड होता है। यहाँ पे डीएनए को सिंगल स्टैंडर्ड बोल दिया, किसी भी वायरस का डीएनए डबल स्टैंडर्ड ही होगा, तो वन गलत हो गया और टू सही है, <coughs> तो वहीं से आंसर आ जाएगा। अब वो retro anti retroviral therapy, ART therapy दिया जाता है एड्स पेशेंट को, क्यों? क्योंकि एड्स रेट्रोवायरस है।
अब आते हैं सेवेंटी वन पे। अब वाटर में इतने कुछ डिजॉल्व क्यों होते हैं? क्योंकि वाटर डायपोलर है। डायपोलर है मतलब जैसे एच टू ओ है तो उसमें कुछ भी आप डिजॉल्व करेंगे, for example sodium chloride N A C L, तो N A plus C L minus में टूट जाएगा। Then that is why water is dipolar. और वो टूटता भी क्यों है? क्योंकि एच टू में भी थोड़ा सा कुछ एच प्लस और ओ एच माइनस आयंस होते हैं। सेवेंटी टू में एलईडी की बात करें तो एलईडी का लाइफ स्पैन काफ़ी ज़्यादा होता है, तो टू गलत है, तो टू गलत है तो वहीं से आपका या तो सी होगा या तो ए होगा। थ्री तो मतलब सही है। अब वन पे आते हैं। आप ये पढ़े होंगे एलईडी के बेनिफिट में कि उसका एनर्जी एफिशिएंट होता है, लाइफ स्पैन ज़्यादा होता है, तो टू तो गलत है। अब बचा फर्स्ट, अब जो फर्स्ट स्टेटमेंट है वो सही है, तो आंसर इसका सी हो जाएगा। अगर आपको ये नहीं पता है फर्स्ट स्टेटमेंट के बारे में तो एटलीस्ट आप ए और सी में सही है ये तो पता चल जाएगा, क्योंकि सेकंड स्टेटमेंट तो गलत है। तो अब दो ऑप्शन के बीच में आप खेल सकते हैं। सेवेंटी थर्ड ये तो डायरेक्टली आपको पता होगा, एस टू एंजाइम, आप कोरोना से रिलेटेड आप काफ़ी करंट अफेयर्स पढ़े होंगे। सेवेंटी फोर सेवेंटी फाइव थोड़ा फैक्चुअल है, आपने अगर करंट अफेयर्स में कवर किया तो आपको पता होगा, नहीं तो इसमें कुछ कर नहीं सकते हैं। सेवेंटी सिक्स पे आ जाते हैं कि अब लाइट ईयर्स में क्यों नापते हैं डिस्टेंस को। तो डिस्टेंस क्या होता है? स्पीड इनटू टाइम। तो डिस्टेंस को यहाँ पे, तो distance is equal to speed into time, ठीक है। अब कितना लाइट ईयर्स है, डैट मीन्स कि लाइट का स्पीड इनटू ईयर्स, वहीं से डिस्टेंस आ जाएगा। डैट मीन्स कि speed of light is always the same, वही आंसर होगा यहाँ पे। एक ये basic distance equal to speed into time है। जो लाइट का स्पीड है वो सी होता है, three into ten power eight metre per second vacuum में। अब ये बात करेंगे कि हाँ मीडियम के साथ चेंज करता है यहाँ, लेकिन हम एस्ट्रोनॉमी की बात कर रहे हैं तो ये स्पेस है, स्पेस है, डैट मीन्स कि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स आपको वन लेके ही चलना होगा। सेवेंटी सेवन, अब सेवेंटी सेवन, अब, अब मैं पॉलिटी डिस्कस नहीं करता हूँ क्योंकि पॉलिटी में जो जो ईजी है जो डिफिकल्ट है उसके मुताबिक बता देता हूँ। अब ब्रिटिश मॉडल में क्या है कि ब्रिटिश मॉडल में जो पार्लियामेंट जो होता है वो सुप्रीम होता है, कि कोई भी वहाँ का सुप्रीम कोर्ट वहाँ के लॉ को स्ट्राइक डाउन नहीं कर सकता है। फिर फर्दर डिवॉल्यूशन जो से, एक तो सेपरेशन ऑफ पावर हो गया, तो वो भी स्ट्रिक्ट नहीं है। रीज़न बीइंग कि वहाँ कोई फंडामेंटल राइट्स का कंसेप्ट नहीं है, कोई लॉ को स्ट्राइक डाउन नहीं किया जा सकता है सुप्रीम कोर्ट के द्वारा इंग्लैंड में। और फिर इंडिया में क्या है कि पार्लियामेंट भी है, स्टेट लेजिस्लेचर भी है, लेकिन स्टेट लेजिस्लेचर जैसा कोई इंस्टीट्यूशन वहाँ पे एग्जिस्ट नहीं करता इंग्लैंड में। तो ये सब डिफरेंस है। तो वहीं से आपका आंसर आ जाएगा सेवेंटी सेवन का सी, कुछ डिफिकल्ट सवाल नहीं है। सेवेंटी एट्थ की बात करें तो N Gopalaswami Ayyangar committee suggested, अब दोनों स्टेटमेंट्स को पढ़ लीजिएगा, आपको पता चल जाएगा कि हाँ एआरसी, पहला एआरसी 1966 में आया था। उसके कहने पे अगर हम बनाए होंगे तो जो कमेटी होगी अयंगर कमेटी नहीं होगी, एआरसी ने ऐसा कुछ बोला होगा, तो ये तो गलत है। अब सेकंड आए तो मैं तो इसमें टू ओनली मार दिया था, लेकिन आंसर इसका नाइदर है, क्योंकि अगर आपको ये पता होना चाहिए कि कैबिनेट सेक्रेटेरिएट के तहत पहली बार 1970 में ये बनाया गया था, नहीं पता है तो ये आपका ये गलत हो सकता है। 79 ये इजी सवाल है, इसमें कुछ बताने लायक नहीं है। 80 में अगर देखेंगे तो थर्ड स्टेटमेंट जैसा तो ये कुछ एग्जिस्ट करता नहीं है, तो गलत है। अब मैक्सिमम दो से लड़ सकते हैं तो फर्स्ट भी गलत है, फर्स्ट थर्ड गलत है, तो आंसर टू ओनली आ जाएगा। एटी फर्स्ट में तो वन और टू देखेंगे तो ठीक है, ये सही बात है। थर्ड अगर देखेंगे right to city means the state cannot deny any public service और फैसिलिटी टू the unauthorised colonies. ऐसा नहीं, अनऑथराइज्ड कॉलोनीज से रिलेटेड कुछ तो डिनाइल होना चाहिए, इतना पावर होना चाहिए स्टेट के पास। कॉमन सेंस की अगर बात करें तो थर्ड गलत है, वहीं से आंसर आ जाएगा आपका C one and two. Judicial custody में क्या होता है कि आप लॉकअप में नहीं रहते हैं, आप जेल में जाते हैं, <coughs> मतलब पुलिस स्टेशन में नहीं रहेंगे, जेल में जाएंगे। तो यहाँ से आपका जो 82 में आप देखेंगे तो ये पहला गलत हो जाएगा, दूसरा तो सही है, तो आंसर इसका बी हो जाएगा। क्या परमिशन लेनी पड़ती है पुलिस को इंटरोगेट करने के लिए अगर आप कोई बंदा जुडिशल कस्टडी में है तो। 83 पे आते हैं, जो प्रिजन है ये आप कंकरेंट लिस्ट में आता है तो डेफिनेटली स्टेट के पास राइट है कुछ रूल्स फ्रेम करने के लिए। और एक मिनट, मैं कंफर्म नहीं हूँ कि प्रिजन कंकरेंट में आता है कि नहीं, जहाँ तक मेरे को लग रहा है या तो कंकरेंट में आता है या स्टेट लिस्ट में आता है। तो स्टेट गवर्नमेंट के पास राइट तो होगा ही पैरोल रूल्स को चेंज करने के बारे में, और पैरोल जो है मैटर ऑफ राइट नहीं है, तो फर्स्ट तो गलत है और तो सेकंड सही है, तो आंसर बी टू ओनली आ जाएगा। आप ये चेक कर लीजिएगा कि प्रिजन्स जो है वो स्टेट लिस्ट में कि कंकरेंट लिस्ट में। मेरे को जहाँ तक लग रहा है कि कंकरेंट लिस्ट में, लेकिन मैं हंड्रेड परसेंट श्योर नहीं हूँ इसलिए मैं बोल रहा हूँ। एफ आर ए एक्ट इंप्लीमेंट करता है मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर्स, ये डायरेक्टली सवाल पहले भी आया हुआ है। एटी फाइव आर्टिकल फोर्टीन इसका आंसर, ये सिंपल सवाल है, मतलब ये भी रिपीटेड सवाल है, ये पहले भी आया हुआ है। और उसके अलावा भी आप देखेंगे तो मनी मल्टीप्लायर वो भी रिपीट हुआ है, तो कुछ सवाल रिपीट भी होते हैं। एटी सिक्स की अगर बात करें, फेडरल कैरेक्टर क्या है, independence of judiciary is safeguarded, तो हाँ ये एक फेडरल कैरेक्टर है। तो फेडरलिज्म का कंसेप्ट क्या है, कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म का कंसेप्ट क्या है, तो ये अगर पता है तो ये सब सवाल सॉल्व हो सकते हैं। स्टेट, इसका आंसर ए है। स्टेट में क्या होता है, टेरिटरी होता है, पॉपुलेशन होता है, गवर्नमेंट होता है, सॉवरेनिटी होती है। तो ये यहाँ जो बोल रहा है independent of external control, that means कि आप सॉवरेन हो।
अब यहाँ पे बात करें तो दोनों सही 88 में, ये अब सिंपल, अ, पॉलिटी का सवाल है, आप लक्ष्मीकांत पढ़ें अच्छे से तो आप बना सकते हैं। एटी नाइन्थ की बात करें तो citizen by birth can only become the head of the state, नहीं कोई भी सिटीजन बन सकता है। सिटीजन बाय बर्थ के ये वाला कंडीशन के लिए यूएस के प्रेसिडेंट के इलेक्शन के लिए है। और, अ, थर्ड तो गलत है ही है, तो आंसर हो जाएगा A one only. Separation of powers का आंसर हो जाएगा। ये कमिटेड जुडिशियरी का मतलब हुआ कि कमिटेड टू द एग्जीक्यूटिव, जैसे जो एडीएम जबलपुर केस था वो एक क्लासिक एग्जांपल है कमिटेड जुडिशियरी का इमरजेंसी के टाइम पे। नाइन्टी फर्स्ट की बात करें तो ठीक है ये डीपीएसपी है। 92 की बात करें ये भी legal right available to any person है, ये सिंपल सवाल है। नाइन्टी थर्ड प्रियम्बल अमेंड हुआ था, बस ये आप किस कौन सा अमेंड हुआ था और उसमें क्या वर्ड्स जोड़े गए थे और किस साल हुआ था, उसी से आपका आंसर यहाँ पे निकल जाएगा। नाइन्टी फोर्थ की बात, कॉन्स्टिट्यूशनल गवर्नमेंट या कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म का मतलब क्या होता है कि सबसे इंपॉर्टेंट जो पार्ट है पूरे कॉन्स्टिट्यूशन का, that is the fundamental rights. तो जो फंडामेंटल राइट्स जैसे सबसे इंपॉर्टेंट हो जाता है तो फंडामेंटल राइट क्या करता है कि गवर्नमेंट की पावर को रिस्ट्रिक्ट कर देता है। तो constitutional government means a government limited by the terms of the constitution, वही इसका आंसर है। 95, इसमें आप कोई भी ट्राइब के बारे में आपको पता होगा तो आप आंसर निकालेंगे। मैं झारखंड से हूँ, मेरे को हो ट्राइब के बारे में पता है, तो इसी से आंसर मेरा निकला था, अ, ट्राइबल लैंग्वेजेस, नहीं तो थोड़ा सा ये फैक्चुअल है। अब 96 टू 96 तो चलो पॉलिटी का तो मैं नहीं डिस्कस कर रहा, चलो 97, 98, 99, 100 ये सब अवार्ड्स और स्पोर्ट्स से रिलेटेड है, तो अब इसमें कुछ अब ऐसा चीज़ को मैं डिस्कस नहीं कर रहा हूँ, थोड़ा सा फैक्चुअल है। और, अ, अगले बार से अवार्ड्स, अगले साल से अवार्ड्स, ऑनर्स और स्पोर्ट्स वगैरह भी प्रिपेयर करना इंपॉर्टेंट है। और, अ, अगर ये अवार्ड्स एंड ऑनर्स और स्पोर्ट्स रिलेटेड अगर आपको कुछ टिडबिट जैसे कि यूपीएससी का ये सवाल नहीं पता हो तो आप कैसे बना सकते थे, कुछ आपको अगर निकलता है तो डेफिनेटली आप कमेंट सेक्शन में आंसर करना। और इसके अलावा भी अब कोई स्पेसिफिक सवाल से रिलेटेड आप चाहते हैं कि कैसे स्मार्ट GUESSWORK के साथ बन सकता है, आप बना, बताना चाहते हैं या फिर मेरे से पूछना चाहते हैं तो आप कमेंट सेक्शन में डाल सकते हैं, या फिर स्पेसिफिकली पूछना चाहते हैं आप मेरे को तो INSTAGRAM पे मैसेज कर सकते हैं। तो जो अगला वीडियो रहेगा वो अब मेंस का जो प्रीवियस ईयर question paper है उसको डिस्कस करेंगे टॉपिक वाइज टॉपिक। तो अब इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। So that's all, thank you.